दोस्तों आप यहां पर जो यह पंखा देख रहे हैं यह देखे रोकसी कमपनी का पंखा है तो इसमें प्रोब्लम क्या है तो इसमें प्रोब्लम यह है कि यह पंखा करंट मारता है यानि कि इस पंखे में करंट है तो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें जो करंट है आ रहा है वह कहां सारा तो पहले से चेक कैसे के आता है वह मैं आपको बताता हूं और आपको दिखाता हूं तो इसे चेक करने के लिए देखे मैंने सारा यहां कनेक्शन खोल दी हैं और यहां पर मैं एक सिरीज टेस्ट ले लिया हूं और मैं आपको दिखाता हूं कैसे आपको चेक करन किस पंखे में करेंट है या नहीं तो मैं क्या करता हूं यहां पर यह पलग लगा लेता हूं और चेक कर लेता हूं कि हमारा स्रीज टेस्ट लेम काम कर रहा है तो देखे यह स्रीज टेस्ट लेम बिल्कुल सही काम कर रहा है अब आप यहां पर देखे चार वायर जो देख रह आपको यहां पर्केक करना है उसके दूसरे ओर को यहां पर टच्च करने के बाद यह बल्ब जल जाता है तो अगर दोनार को और यह के 12 कंड तो आपके में यह बल देखें जलता है इसमें पूरी रोशनिक साह नहीं जल रहाएं आप इसमें डिखाता हूं तो देखें यह बल्ब जल रहा है जाल वायर में भी आप टच करते हैं इस तरह से और यह बल्ब जल जाता है चारो वायर में से किसी वायर में आप देखे इस तरह से यहां टच किए यहां यहां और यह बल्ब जल जाता देखे इस तरह से अगर इसमें नहीं जलता तो इसको देखते देखे इसमें भी अगर मान ले तो आपको एक वायर में ब्हुता अगर जाएगा तो आपको पंके में करेंट को याद रखेंगा अब मैं क्या करता हूं अब मैं एक काम करता हूँ इस पंखे को पूरी तरह से खोल लेता हूँ खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ कि current कहां से इसमें आ रहा है देखे मैंने पंखे को पूरी तरह से खोल दिये हैं अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस पंखे में problem कहां से यानि कि इसमें जो current आ रहा है, वो कहां से आ रहा है, तो देखें, यहां पर आप ध्यान से देखें, सामने में, देखें, मैं आप दिखाता हूँ, इस जगह पर आप देख सकते हैं, कि यहां का सारा wire sort करके, जो है कि पंके के body में touch हो रहा है, तो problem यहीं से है, तो मैं क्या कर काम हो जागा देखे मैं इसे यहां पर इस तरह से काट रहा हूं तो देखे यहां पर यह वायर देखे जला हुआ है यानि कि यहां पर यह अच्छी तरह से सौठ हो चुका है यहीं पर यह बोडी में टच हो रहा है जिसके कारण करण आ रहा है तो मैं यह चारो वायर को बाहर झाल झाल